जय हिंद दोस्तों, मुझे पता है कि इस वीडियो की जो क्वालिटी है थोड़ी सी कम है, इसे आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। लेकिन दोस्तों आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये क्लास दस यूपी बोर्ड की प्रश्नावली 4.3 का सवाल नंबर पहला है। बोला है यदि मूलों का अस्तित्व हो तो इन्हें पूर्ण वर्ग बनाने की विधि द्वारा ज्ञात कीजिए। दोस्तों इसमें जो मेन बात है पूर्ण वर्ग बनाने वाला है। दोस्तों पूर्ण वर्ग बनाना आसान है, लेकिन अगर आप नहीं जानते हैं तो आपके लिए कठिन होगा, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों यहाँ पे पहला सवाल हमने लिखा है, इसी प्रकार से यहाँ पे चार सवाल हैं जिसका स्क्रीनशॉट मैं लगा दिया हूँ, आप देख सकते हैं। दोस्तों एक सवाल को देखने के पश्चात आप सभी सवालों को आसानी से लगा पाएंगे। सबसे पहली बात ये बोला इसमें कि यदि मूलों का अस्तित्व हो तो इन्हें ज्ञात करना है, यानी कि पहले ये पता करना है कि इसके मूलों का अस्तित्व है कि नहीं है। तो ज्ञात कैसे करेंगे दोस्तों, पहले हम लोग निकालते हैं b square minus four A C का मान, यानी कि b square minus four A C का मान अगर जीरो से बड़ा या बराबर रहेगा तो इसके मूलों का अस्तित्व रहेगा, यानी कि b square minus four A C का मान अगर जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर आएगा तो मूलों का अस्तित्व होगा। यदि मूलों का अस्तित्व रहेगा तो क्या करना है कि हम लोग को पूर्ण वर्ग की विधि द्वारा ज्ञात करना है। तो पहले हम लोग चेक करते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम लोग पहले निकालेंगे ए, बी और सी का मान। यहाँ पे जो एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है ये होता है ए का मान, और जो एक्स का गुणांक होता है ये होता है बी का मान, और ये वाला होता है सी का मान। यानी कि यहाँ पर ए का मान दो है और बी का मान माइनस सात है। आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि चिन्ह सहित बोलना है, आप ऐसे मत कीजिएगा कि बी का मान सात लिख दीजिएगा। अगर यहाँ माइनस सात है तो आपको लिखना है माइनस सात। इसी प्रकार से यहाँ पे सी का मान है तीन। अब दोस्तों हम लोग निकालते हैं b square minus four A C का मान। यहाँ पे बी का स्थान रखेंगे माइनस सात, स्क्वायर है तो स्क्वायर माइनस फोर अपने स्थान पे, ए का मान है दो और सी का मान है तीन। इस प्रकार से कितना हो जाएगा, जब सात का स्क्वायर होगा तो हो जाएगा उनचास और माइनस माइनस प्लस हो गया होगा, और चार दूनी आठ, आठ तिरी की चौबीस, उनचास में से घटाएंगे चौबीस, बचेगा पच्चीस, यानी कि जो पच्चीस है जीरो से बड़ा है। मैंने बोला था कि अगर b square minus four A C का मान अगर जीरो से बड़ा आएगा तो क्या होगा कि मूलों का अस्तित्व रहेगा, यानी कि आप लिखेंगे मूलों का अस्तित्व है, अस्तित्व है। दोस्तों यहाँ बोला है कि यदि मूलों का अस्तित्व हो तो इन्हें पूर्ण वर्ग बनाने की विधि द्वारा ज्ञात कीजिए। यहाँ पे मूलों का अस्तित्व है तो क्या करेंगे, अब हम लोग को पूर्ण वर्ग बना करके इसका मूल्य ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करते हैं चलिए देख लीजिए। पहले हम लोग लिखते हैं सवाल को, two x square minus seven x plus three बराबर जीरो। अब दोस्तों सोचना ये होता है कि जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है जो दो, इसे हम लोग को किसी प्रकार से ख़त्म करना है। दोस्तों इसके और भी तरीके हैं, लेकिन जो मुझे सिंपल तरीका लगा है मैं उसी तरीके से बता रहा हूँ। सो फ्रेंड्स पहले ये सोचिएगा कि जो एक्स स्क्वायर का गुणांक रहेगा उससे हम लोग किसी प्रकार से ख़त्म करेंगे। तो आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे दो है, तो क्या करते हैं कि हम लोग समीकरण के समीकरण के सभी पदों में समीकरण के सभी पदों में दो से भाग देने पर, यानी कि जब हम लोग समीकरण के सभी पदों में दो से भाग देंगे, दो से दो कट जाएगा, यानी कि हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर बट्टे दो minus seven by two x plus three by two बराबर जीरो। यहाँ पे दो से दो कट जाएगा, कितना बचेगा x square minus seven by two x plus three by two बराबर जीरो। अब दोस्तों यहाँ पर फाइनली दो हट गया है। अब क्या करेंगे कि दोस्तों एक फार्मूला होता है जो कि पता होना चाहिए, ए प्लस बी के होल स्क्वायर का जो होता है A square minus two A B plus B square. एक फार्मूला और होता है ए माइनस बी के होल स्क्वायर का, इसमें क्या होता है ए स्क्वायर, सॉरी इसमें प्लस होता है, यानी कि A square minus two A B plus B square. एक और होता है A square minus B square का, इसमें क्या होता है एक कोष्ट में ए प्लस बी और एक कोष्ट में ए माइनस बी। ये तीनों फार्मूला आप लोग को पता होना चाहिए। अब दोस्तों करते क्या है ना कि इसको यहाँ पे लिख लेते हैं x square minus seven by two x plus three by two बराबर जीरो। दोस्तों ये वाला जो समीकरण है कुछ इस प्रकार से दिखाई दे रहा है, यानी कि A square minus two A B plus B square. यदि हम लोग ऐसा माने तो कुछ इस प्रकार का दिखाई दे रहा है, क्योंकि जो माइनस होता है टू ए बी ये ए माइनस बी के होल स्क्वायर वाले में होता है। तो क्या करेंगे कि हम लोग कुछ इसी प्रकार से बनाने का प्रयास करेंगे, यानी कि इसको हम लोग लिख सकते हैं एक्स के होल स्क्वायर माइनस, इसको हम लोग कुछ इस प्रकार से बनाना चाहते हैं, यानी कि माइनस टू ए बी के रूप में। तो ये वाला टू यहाँ पे अपने मर्जी से लिख लेता हूँ, और गुणा ए का मान यहाँ पे आपको x मिल गया है, क्योंकि शुरुआत में ए स्क्वायर होता है तो हमने यहाँ पे एक्स स्क्वायर कर दिया है। जब एक्स स्क्वायर खोलेंगे तो आपके पास इतना ही रहेगा और दोस्तों यहाँ पे ए का मान मिल गया x, तो हमने यहाँ पे ए का स्थान पे रख दिया x। और जो b का मान ज्ञात करना होता है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो b का मान होता है ना, यहाँ पे जो x का गुणांक होता है इसी के आधा होता है। आधा कितना होता है? अगर मैं आपसे पूछूं कि 10 का आधा कितना होगा तो आप बोलेंगे 5 होगा। कितना होगा? 5 होगा। दोस्तों आपने कैसे बोला? आपने 10 में 2 से भाग दिया या तो एक बटे दो से गुणा कराया होगा। अगर आप 10 में एक बटे दो से गुणा कराएंगे तो आपको 5 मिल जाएगा, क्योंकि दो पच्चे दस होता है। इसी प्रकार से अगर किसी का भी आधा निकालना होगा तो आप उसमें एक बट्टे दो से गुणा करा दीजिएगा, उसका आधा हो जाएगा। यानी कि अगर सात बट्टे दो का आधा ज्ञात करना है तो करेंगे हम लोग सात गुणे एक बट्टा दो, कुल मिलाकर हो जाएगा सात एकम सात बट्टे दो दूनी चार। इस प्रकार से हम लोग यहाँ पे b का कितना होगा मान, b का मान हो जाएगा सात बट्टे चार, यानी कि यहाँ पे हम लोग रख लेंगे सात बट्टे चार। ध्यान दीजिएगा, एक बार फिर से बोलता हूँ, यहाँ पे जो रहेगा इसको हम लोग मान लेंगे a, तो इसको लिख सकते हैं हम लोग x का स्क्वायर। जब इसको खोलेंगे इतना ही आ जाएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। माइनस हम लोग इसको चाह रहे हैं कि कुछ इस प्रकार से बनाया जाए, यानी कि टू ए बी के रूप में, तो टू हम लोग अपने मर्जी से लिखे हैं और ए का मान x तो पहले मिल गया है। अब दोस्तों जो b का मान ज्ञात करना होता है, b का मान x के जो गुणांक होता है उसी के आधा होता है, यानी कि यहाँ सात बटे दो था तो सात बटे दो का आधा हो जाएगा सात बटे चार, ये हो गया b का मान। प्लस ध्यान दीजिएगा सूत्र होता है A square minus two A B plus B square, यानी कि यहाँ पे b का मान मिला है सात बटे चार, तो इसी कर देंगे स्क्वायर। अब दोस्तों ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जब इसको खोलेंगे तो ये वाला मिल जाएगा और इसको हल करेंगे तो ये वाला मिल जाएगा, मिल जाएगा। आप देखिए जब दो से काटेंगे चार को, दो दूनी चार हो जाएगा और ऊपर हो जाएगा सात एक्स बटे दो, यानी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन दोस्तों जब इसको हल किए ये आ रहा है, इसको हल किए ये वाला आ रहा है, लेकिन ये वाला तो बेसी हो जा रहा है, तो क्या करेंगे कि जितना बेसी हो जा रहा है उतना ही घटा दे रहे हैं, यानी कि सात बटे चार के स्क्वायर एक बार घटा दे रहे हैं और ये वाला तीन बट्टा दो अपने स्थान पे बराबर जीरो।
एक बार फिर से देख लीजिएगा, यहीं पे सब लोग गलत करते हैं। दोस्तों जब हम लोग इसको हल करेंगे तो ये वाला मिल जाएगा, इसको हल करेंगे तो ये वाला मिल जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा कि ये वाला हमने इस रूप में बनाने के लिए ऐसा कुछ कर दिया, यानी कि सात बट्टे चार का होल स्क्वायर कर दिया, क्योंकि यहाँ पे b का मान सात बट्टे चार है तो प्लस में बी स्क्वायर होता है, यानी कि हम लोग को लिखना पड़ेगा सात बट्टे चार का होल स्क्वायर। अब दोस्तों ये वाला खोले ये आ गया, ये वाला खोलने पर ये आ गया, तो क्या होगा कि प्लस में ये बी स्क्वायर है, सात बट्टे चार का होल स्क्वायर, ये वाला प्लस में है तो हम लोग इतना ही कर देते हैं माइनस में, क्योंकि अगर प्लस माइनस कट जाएगा तो ये हो जाएगा ख़त्म और ये वाला अपने स्थान पे है ही है, यानी कि इसमें कुछ अधिक नहीं हो रहा है। अगर इसको हल करेंगे तो इतना ही हो जाएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अब क्या हो रहा है कि ये वाला बन जा रहा है क्या, ए माइनस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला बन जा रहा है, यानी कि A square minus two A B plus B square, और ये वाला अपने स्थान बाहर ही हो गए। अब क्या करेंगे कि इसको हम लोग लिख सकते हैं ए का मान एक्स और बी का मान सात बट्टे चार का होल स्क्वायर, यानी कि A square minus two A B plus B square को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए माइनस बी के होल स्क्वायर, यानी कि ए का मान एक्स और बी का मान सात बट्टे चार। इस प्रकार से इस पूरे को हम लोग लिख लिए एक्स माइनस सात बट्टे चार का होल स्क्वायर और माइनस में ये वाला अपने स्थान पर रहेंगे, यानी कि सात सत्ते उनचास बट्टे चार चौका सोलह प्लस तीन बट्टा दो बराबर जीरो। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप आसानी से समझ गए होंगे। X minus seven by four का होल स्क्वायर माइनस, अब क्या करते हैं ना कि इसको भिन्न की जोड़ के तरह हल करते हैं, यानी कि इसे कुछ इस रूप में लिख लेता हूँ। अब क्या करेंगे, इसका गुणा इधर, इसका गुणा इधर। दोस्तों ये मिस्टेक हो जाएगा इसलिए इसको हटा लीजिए। इसका गुणा इधर यानी कि उनचास दूना अंठानवे प्लस इसका गुणा इधर कितना हो जाएगा, सोलह तिया अड़तालीस बट्टा सोलह दूना बत्तीस बराबर जीरो। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे एक्स माइनस सात बट्टे चार अपने स्थान पे का होल स्क्वायर माइनस यहाँ पे माइनस में अंठानवे प्लस अड़तालीस, यानी कि माइनस प्लस घटेगा। जब अंठानवे में से घटेगा अड़तालीस तो बचेगा कितना, बचेगा पचास बट्टा बत्तीस। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ये वाला माइनस अंठानवे है, ये वाला प्लस अड़तालीस, यानी कि प्लस माइनस घटता है। जब आप अंठानवे में से घटाएंगे अड़तालीस तो बचेगा पचास बट्टा में बत्तीस बराबर जीरो। अब दोस्तों एक काम करता हूँ कि हमने बोला था कि एक फार्मूला होता है A square minus B square का, एक क्वेश्चन में ए प्लस बी और एक क्वेश्चन में ए माइनस बी। तो क्या करते हैं ना कि इसको अगर मानेंगे हम लोग ए तो हो जाएगा ए स्क्वायर, और इसको हम लोग चाह रहे हैं कि इसको किसी प्रकार से बी स्क्वायर बना लिया जाए ताकि ये A square minus B square बन जाए। तो करते क्या है ना, यहाँ पे इसको लिख लेता हूँ एक्स माइनस सात बट्टे चार का होल स्क्वायर माइनस हम लोग पचास को लिख सकते हैं पाँच अंडर रूट में टू, और इसको लिख सकते हैं चार चौको सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, यानी कि फोर अंडर रूट में टू के होल स्क्वायर। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे पचास को हम लोग लिख सकते हैं फाइव अंडर रूट टू और बत्तीस को लिख सकते हैं फोर अंडर रूट टू। अब दोस्तों अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि इसको हमने कैसे लिखा है फाइव अंडर रूट टू और फोर अंडर रूट टू, तो इस वीडियो को लास्ट में बता दूंगा किस प्रकार से लिखे हैं। सो फ्रेंड्स पहले देख लीजिए। अब क्या हो गया कि अगर इस पूरे को मान लें ए तो हो जाएगा ए स्क्वायर और ये माइनस अपने स्थान पे, अगर इस पूरे को मान लें बी तो हो जाएगा बी स्क्वायर, यानी कि यहाँ बन गया A square minus B square. तो ये फार्मूला होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी का। तो क्या करेंगे हम लोग कि यहाँ पे ए का मान है एक्स माइनस सात बट्टे चार, ये पूरे ए का मान है, प्लस बी का मान है फाइव अंडर रूट टू बट्टा फोर अंडर रूट में टू, ये हो गया ए प्लस बी एक क्वेश्चन में। और एक क्वेश्चन बनाएंगे, इसमें क्या होता है ए माइनस बी, यानी कि ए का मान है एक्स माइनस सात बट्टे चार माइनस बी का मान है फाइव अंडर रूट टू बट्टा फोर अंडर रूट टू बराबर जीरो। अब दोस्तों इसे हमने A square minus B square मान करके हल कर लिया। इसका सूत्र होता है एक क्वेश्चन में ए प्लस बी, एक क्वेश्चन में ए माइनस बी, यानी कि ए का मान था एक्स माइनस सात बट्टे चार प्लस बी का मान था five under root two by four under root two, तो हमने रख लिया। इसी प्रकार से हमने यहाँ पे A plus B A minus B निकाल लिया है। दोस्तों अब बारी है एक्स की मान निकालने का, तो कैसे निकालते हैं इसकी एक्स की मान निकालने से पहले मैं इस बोर्ड को मिटा लेता हूँ। बोर्ड को मिटाने के पश्चात मैं फिर से एक्स का मान निकाल के दिखाऊंगा और लास्ट में मैं ये बताऊंगा कि फाइव अंडर रूट टू और फोर अंडर रूट टू कैसे लिखते हैं पचास और बत्तीस को, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा।
दोस्तों बीच में छोड़िएगा मत, अगर आप छोड़ देंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। सो दोस्तों चलिए इसको मिटा लेता हूँ। हमने पूरे बोर्ड को साफ करके यहाँ पे उस सवाल को लिख लिया है जो कि हमने हल करके नीचे लाया था। अब दोस्तों अब करते क्या है ना कि a प्लस बी और a माइनस बी, यानी कि यहाँ पे माइनस था, के बराबर जीरो है, तो हम लोग क्या करते हैं कि x minus seven by four plus five under root two by four under root two के बराबर लेते हैं जीरो। यानी कि आप एक बार इसके बराबर जीरो और एक बार इसके बराबर जीरो ले सकते हैं। इसलिए मैं लेता हूँ एक बार इसके बराबर जीरो और एक बार इसके बराबर भी जीरो लूँगा। अब दोस्तों करते कैसे हैं कि इसको कर सकते हैं हम लोग x बराबर seven by four minus five under root two by four under root two. ध्यान दीजिएगा, जब ये वाला गया होगा बराबर के इस साइड तो इधर है प्लस में, इधर जाएगा तो जाएगा माइनस में, ये वाला है माइनस में, अगर आएगा इधर हो जाएगा प्लस में। इस प्रकार से हमने लिख लिया है। अब क्या करेंगे, इसको भिन्न की घटाव की तरह हल करेंगे, यानी कि इसका गुणा इधर, इसका गुणा इधर, कितना हो जाएगा, जब इसका गुणा होगा इधर तो हो जाएगा सात चौक अट्ठाईस और अंडर रूट में टू, यानी कि बाहर वाला बाहर वाले से ही गुणा करेगा और अंडर रूट टू अपने स्थान पर रहेगा, माइनस ये वाला गुणा करेगा इसमें, यानी कि चार पच्चे बीस अंडर रूट टू बाई चार चौका सोलह अंडर रूट टू। अब दोस्तों यहाँ पे अट्ठाईस अंडर रूट टू माइनस बीस अंडर रूट टू है, जब अट्ठाईस में से घटेगा बीस तो कितना बचेगा, बचेगा आठ अंडर रूट टू बटा यहाँ कितना है सोलह अंडर रूट टू। अब दोस्तों अंडर रूट टू से अंडर रूट टू कट जाएगा और आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, इस प्रकार से x का मान निकल गया एक बट्टा दो। इसी प्रकार से हम लोग करेंगे इसके बराबर जीरो, यानी कि x minus seven by four minus five under root two by four under root two बराबर जीरो, यानी कि हो जाएगा x बराबर five under root two by four under root two plus seven by four, यानी कि कि ये वाला आएगा इधर तो हो जाएगा प्लस में और ये वाला भी हो जाएगा प्लस में। इस प्रकार से हमने लिख लिया है। अब क्या करेंगे, पहले की तरह चार पच्चे बीस अंडर रूट टू प्लस सात चौका अट्ठाईस अंडर रूट टू बट्टा चार चौका सोलह अंडर रूट टू, कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएंगे बीस और अट्ठाईस, बीस अट्ठाईस हो जाएंगे अड़तालीस अंडर रूट टू बाई सोलह अंडर रूट टू, यानी कितना हो जाएगा, अंडर रूट टू से अंडर रूट टू कट जाएगा, सोलह एकम सोलह, सोलह तिया अड़तालीस। इस प्रकार से x का मान हो गया तीन। अब दोस्तों यहाँ पे हमने x का मान एक बट्टे दो और तीन निकाल लिया है, यही हम लोग का आंसर है। यानी कि लिखना है हम लोग मूल बराबर, मूल बराबर कितना होगा, x बराबर लिखना है तीन कामा एक बट्टे दो। दोस्तों जब भी आपसे पूछता है कि इसका मूल ज्ञात कीजिए तो आप समझिएगा कि x का मान पूछ रहा है। तो इस प्रकार से हमने x का मान निकाल लिया है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सवाल बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गई है। यदि आई हो तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और bell icon प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलती रहे। अब दोस्तों बारी है कि किस प्रकार से हमने पचास बट्टे बत्तीस को लिखा था five under root two by four under root two का होल स्क्वायर। दोस्तों करते क्या है ना कि सबसे पहले हम लोग करते हैं पचास का गुणनखंड कितना हो जाएगा, काटते हैं बत्तीस को कितना हो जाएगा।
दो से काटेंगे सोलह, दो से काटेंगे आठ, दो से चार, दो से दो, दो से एक।
अब दोस्तों करना यह है ना कि आपको दोनों को अंडर रूट में बंद कर देना है, यानी कि दो गुणे पाँच गुणे पाँच बटा दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो पाँच बार, इस प्रकार से हमने कर दिया। दोस्तों जिसका जोड़ा बनता है वो आ जाता है बाहर और जिसका नहीं बनता है वो रहता है अंदर। और यहाँ पे दो ठोका बन गया जोड़ा, यानी कि दो दूनी चार आ जाएगा बाहर और ये आ जाएगा अंदर। इस प्रकार से हमने पचास बट्टे बत्तीस को लिखा था four sorry five under two by four under two का होल स्क्वायर। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप इसे भी समझ गए होंगे। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो मैं दोबारा कहता हूँ कि इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और bell icon ज़रूर से प्रेस कीजिएगा ताकि आपको ऐसे वीडियो आगे भी मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद।